Hello friends, today I will tell you how to make doll with coconut shell. चलिए इसके लिए हमें चाहिए two coconut shell, sandpaper, brushes, acrylic color and glue gun. First we will rub coconut shell with sandpaper. अब उसके बार हम white color, acrylic color दोनों shells पर लगाएंगे. सुखने के बार, skin color बनाएंगे, जिसके लिए हमें चाहिए white and orange color का combination. अब हम एक shell पर skin color लगाके सुखाएंगे और दूसरे shell पर pencil से design draw करेंगे. मैंने blue और pink color इस्तमाल किया है. अब हमने चिसक में चेहरा बनाना है, उसके लिए हम features के लिए pencil का इस्तमाल करेंगे. Pencil से features बनाएंगे. And this is how we will color the face. I have used red color for nose and mouth. Now for hair, we can use either this method of coloring black or the other way I will show you further. इस तरह हम अपने डॉल का चेहरा बनाएंगे और इसे सूखने के लिए रख देंगे. अब दूसरे shell में हम पोल का dots बनाएंगे, cotton bird की help से. अब हम रसी लेंगे और इसके corners में glue gun लगाके उसको चिपकाएंगे. और जिस तरह हम अब चोटी बनाते हैं, उसी तरह इसे बनाएंगे. इस तरह, अब हम इस डोरी को अपनी ब्लू वाली shell के नीचे चिपकाएंगे glue gun की साहिता से. लाइक देस. और इसी तरह की दो चोटियां और बनाएंगे और उसे डॉल के बाल बनाएंगे. एक तरीका मैंने black color से सिखाया था, अब यह दूसा तरीका है जिसे हम रोब की साहिता से डॉल के बाल बनाएंगे. और अब हम रोब की साहिता से ही इसके सर को नीचे से जोडेंगे. आल अबिका जाब से आहिता ही इसके से जोडें जु चोटिया प्लाएंगे. if you like the doll then kindly like and comment thank you